आपको हिंदी का पार्ट वन तुम क्या बनना चाहोगे उसका अध्ययन कराएँगे। बच्चों, हर किसी बच्चे का सपना भविष्य में कुछ ना कुछ बनने का अवश्य होता है। तो इस पाठ में, इस कविता में कवि बच्चों से पूछना चाहता है कि तुम क्या बनोगे। ये देख, नन्हे मुन्ने भोले बच्चों, तुम क्या बनना चाहोगे? कवि कहता है कि छोटे छोटे जो नन्हे नन्हे भोले बच्चे हैं वो भविष्य में क्या बनना चाहेंगे। तो बच्चे कवि को क्या उत्तर देते हैं, देखो, वीर बनेंगे, धीर बनेंगे। वीर मतलब बहादुर बनेंगे, धीर मतलब धैर्य को धारण करने वाले बनेंगे, सागर से गंभीर बनेंगे मतलब सागर जितना शांत तथा गहरा होता है हम भी वैसे ही धैर्य को धारण करने वाले बनेंगे। भारत माँ की रक्षा के हित, भारत माँ की रक्षा मतलब सुरक्षा के हित मतलब के लिए, भारत माँ की रक्षा के लिए तन मन से बल जाएँगे। तन मन से बल जाएँगे मतलब अपने प्राणों को लगा देंगे पर भारत माँ की रक्षा करेंगे। इसके बाद दन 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 जब चलें गोलियाँ, सीने पर हंस खाएँगे। जब गोलियों की बौछार होगी, गोलियाँ दन दन चलेंगी तो हम उन गोलियों को सीने पर हंसकर खाएँगे। अड़े रहेंगे, खड़े रहेंगे। अड़े रहेंगे मतलब सामना करेंगे, खड़े रहेंगे और सीना ताने डटे रहेंगे। जब गोलियाँ चलेंगी तो उन गोलियों के चलने पर भी हम साहसपूर्वक खड़े रहेंगे और उन गोलियों को अपने सीने पर खाएँगे। फिर पर्वत भी गर पड़े राह में, पर्वत मतलब पहाड़, पहाड़ भी अगर रास्ते में पड़ गए तो ठोकर से हम ठुकराएँगे, ठोकर से उन पहाड़ों को हम ठुकरा देंगे। आग बवंडर आंधी पानी, आग से बवंडर मतलब गर्म घूम घूम कर चलने वाली गर्म हवा, आंधी पानी सभी झेल कर हम मुस्कुराएँगे। बच्चे कहते हैं कि इन सारी सम परिस्थितियों में भी हम मुस्कुराएँगे तथा अपनी भारत माँ की रक्षा के लिए आगे बढ़ते जाएँगे। तो बच्चों, I hope आपको फर्स्ट लेसन अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों, अब आपको अपनी सी डब्ल्यू नोटबुक में इस कविता की आठ line neat and clean writing में लिखना है। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम आपको इसके शब्दार्थ तथा प्रश्न उत्तर पढ़ाएँगे। बच्चों, बाय।